इस्लामिया युनिवर्सिटी की बिटेक की 5th राउंड में क्या कट आफ सरेने वाली है इस वीडियो में डीटेल में बताऊगा सभी ब्रांचेज और केटेगरीज की और कब आएगा sport round 1 है कि क्या है सारी बाते करेंगे इस वीडियो में तो वीडियो करते हैं start सबसे पहले देख लेते हैं list आएगी कब अगी तो अगर हम fourth list देखे तो उसका जो admission का date है वो 28th of August से यहाँ पर देख सकते हो first of September तक है और admission के तीन से चार दिन तक maximum पांस दिन के बाद next list आ जाती है तो इसके according four five six September तक हमारी fifth list आ जाएगी अगर fifth list आती है तो और अगर sport round आएगा तो time लगेगा क्योंकि आर sport round first आएगा और sport round में अलग से registration होता है फिर बहुत सारी चीज़े होती है तो थोड़ा time लग जाता है आने में अगर fifth आता है तो 5-6 September तक आ जाए अब बता देता हूं cutoffs क्या रहने वाली है देखो यह जो cutoffs में बताने जा रहा हूं यह सारी fifth round की cutoff होने वाली है वो सारी सही थी वो मैं face video के साथ लेकर आता था बट अभी थोड़ा possible नहीं है इस time पर बना तो मैं यह file में यहां पर लिख दूँआ इस video के अंदर सबसे पहले बात करते हैं computer engineering में और ज़रूरी नहीं है कि सभी branch और category में आए अगली मतलब कुछी category में आ सकता है computer engineering की बात यह तो fourth list की cutoffs है जो screen पर है जो मैं लिख रहा हूँ यहां पर वो fifth की होने वाली है क्योंकि यहां से मैं compare करके बता रहा हूँ न साथ के साथ electronics की बात करें general में 72, 73,000 रह सकती है fifth round में और Muslim में 73, 74,000 Muslim OBCST में भी same approach क्योंकि ज़्यादा difference नहीं है 75,000 तक जा सकता है Muslim women में 90,000 तक जा सकता है और Kashmir migrants की तो यार देखो 9,000 अभी यह तो और भी लो चली जाएगी अब यहां पर electrical engineering की देखते हैं general दोखो 4th में 79,000 थी यहां पर fifth list में 85, 86,000 तक जा सकता है और Muslim में 90,000 तक Muslim के लिए जा सकता है जो कि Muslim general होते है second वाला जो है Muslim OBCST के लिए 92, 93,000 तक और JK के लिए 1,30,000 तक जा सकता है और इस वीडियो के लिए इतने कमेंट्स आ रहे थे इतने मतलब डिमांड में थी यह वीडियो इसलिए आर थवा टाइम भी लग गया क्योंकि यह फिफ्थ लिस्ट के लिए कहीं भी डेटा नहीं था last year का मतलब की बहुत कम अब लेवल था तो इसलिए इसमें छुअ टाइम भी लगा बनाने में और सब रिसर्च करने में मैकेनिकल की बात करें क्या रहनेवाली है जैनरल में 93,94 ताउजएंड है जेनरल में 93,94 थाउजएंड मुस्लिम औभी सियस्ट में 100,000 क्रोस कर सकता है मुसलिम विमें में 1,20,000 जमू एंड कश्मीर में 1,30,000 कश्मीर माइगरेंट तो यार देखो 9,69,000 है तो 10,00,000 से उपर ही समझो अब यहाँ पर फाइनली मैं सिविल इंजीनरिंग की बता देता हूँ हमारी जो लास्ट ब्रांच है इसके अंदर यार देखो सभी केटेगरीज लगभख सभी केटेगरीज देखने के लिए मिलती है क्योंकि यार इसकी कट ओफ सबसे लो जाती है आप सब की लास्ट होप है यह जो यह कट ओफ समें बता रहा हूँ अगेन फिफ्ट रांड की होने वाली है ना की स्पोर्ट रा पहले इसकी वर सिविल की कट ओफ देख लेते हैं जैनरल कट ओफ देखो 96,000 के अप्रॉक्स जाने वाली है मुस्लिम क्योंकि अर्दों को फिफ्ट रांड में ज्यादा डिक्रीज नहीं होगी कट ओफ ज्यादा नीचे नहीं गिरेगी अगर स्पोर्ट रांड आता तो बह बहुत मतलब कि यह बहुत ही अंसर्टेन होता है कश्मीर माइग्रेंट जो कट ओफ होती है क्योंकि यहां पर वैसी नौ लाग पॉंच गया उससे पहले 6 लाग था तो यहां पर सभी ब्रांचेस की मैंने कर दी हैं वीडियो पसंद आई इन्फर्मिटिव लेगी लाइक ज हो जा रही हैं आपको अच्छी ब्रांचेस मिलने के चांसे बाकि सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन प्रस कर देना क्योंकि आपको पता है ऐसी वीडियो सिर्फ मैं लेके आता हूं और डेली लेके आता हूं और फिर मिलते हैं कल की एक और ऐसी इंपोर्टेंट अधियो मैं